कपास के पौदे पे आने वाले फूल जिमेदार की भरपूर मेहनत का नतीजा है सख्त गर्मी में हल चलाने, बरवक्त पानी देने, जड़ी बूटियों को तल्फ करने और खाद देने के नतीजे से ही ये फूल वजूद में आते हैं इन फूलों की शुरू से ही जितनी हिफाज़त की जाए कम है क्योंके हर फूल की हिफाज़त पैदावार बढ़ाने की कुझी है एक फूल फी पौदा जाया करने का मतलब एक मन फी एकर का नुकसान जबके एक इजाफी फूल का मतलब एक मन इजाफी पैदावार फी एकर कपास के पौदे पर तॉल स्टार का स्प्रे एक हिफाज़ती हिसार बना देता है जो कीडों को खेट से दूर रखता है और फूलों की हिफाज़त करता है तॉल स्टार के स्प्रे से ज्यादा से ज्यादा फूल टींडे बनते हैं और ज्यादा चुनाईयां हासिल होती हैं यानि टॉल स्टार से कपास की पैदावार में भरपूर इजाफा होता है यकीनन टॉल स्टार से ही जिम्यदार को अपनी मेहनत का फल मिलता है टॉल स्टार का असर मौसम मौसम काइम रहता है शदीद गर्मी यानी पचास डिग्री सेंटीग्रेट तक दरजा हरारत हो या मुसलाधार बारिश टॉल स्टार का असर जाहिल नहीं होता शुरू से ही अपनी कपास की फसल की भरपूर मेगदास्त के लिए टॉल स्टार का इत्तखाब करें टॉल स्टार के स्प्रे से मिलने वाली आला पुटी मुख्तलिफ मराहिल से गुजर कर एक कारामत शेय बनती है